जय हिंद फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Pramod sir Varanasi में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं राज्यों की चित्रकला को। फ्रेंड्स, स्टैटिक जीके का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और यहाँ से हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है। और जो 23 अगस्त यानी आज का जो पेपर हुआ है उत्तर प्रदेश पुलिस का, तो यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा गया है। तो आने वाले जितने भी शिफ्ट हैं यहाँ से एक से दो प्रश्न जरूर आपको देखने को मिलने वाला है। तो यह कंप्लीट वीडियो है, वीडियो के एंड तक आप लोग बने रहिएगा, जरूर यहाँ से आपको एक से दो नंबर कंफर्म हो जाएंगे। और आने वाले टाइम में जूनियर असिस्टेंट के भी पेपर लगने वाले हैं। स्टैटिक जीके का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो कंप्लीट वीडियो है, वीडियो के एंड तक बने रहते हैं तो बिल्कुल Trick के साथ कवर करेंगे और आपके दिमाग में बिल्कुल सेट हो जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। देखिए, चित्रकला शैली जो होती है विभिन्न राज्यों की अलग-अलग चित्रकला शैली है, तो हर एक राज्य को हम कवर करेंगे जो बार-बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं और आपके लिए लास्ट में हमने एक क्वेश्चन भी रखा है और उस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो सबसे पहला क्वेश्चन है रंग वाली चित्रकला। तो रंग वाली चित्रकला शैली यह भारत के किस राज्य की चित्रकला शैली है? तो यह कर्नाटक की है। तो बिल्कुल Trick के साथ कवर करेंगे ताकि आपके दिमाग में एक बार में ही सेट हो जाए। तो यहाँ पर देखिए रंग वाली, तो रंग वाले में आपको पकड़ना है रंग। तो रंग मतलब कि जब होली का त्यौहार आता है, ठीक है, रंग का आप नाम लेते हैं तुरंत आपके दिमाग में क्या आता है? होली का त्यौहार। तो जब जब होली का त्यौहार आता है लोग क्या करते हैं, नाटक करने लगते हैं कि भैया हमें रंग से एलर्जी है, मैं मुझे रंग नहीं लगवाना है। तो लोग क्या करते हैं, नाटक करने लगते हैं। नाटक से हो जाएगा कर्नाटक। तो रंग वाली चित्रकला शैली भारत के किस राज्य की चित्रकला शैली है? कर्नाटक की है। तो रंग, रंग का त्यौहार यानी होली का त्यौहार आते ही लोग नाटक करने लगते हैं, नाटक से हो जाएगा कर्नाटक। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है पट्टचित्र पट्टचित्र चित्रकला शैली यह उड़ीसा राज्य की है। कैसे याद करेंगे? देखिए भाई, इतना ऊपर मत उड़ जाओ कि पट दे गिर जाओ, ठीक है, बस ऐसे याद रखिए, इतना भी ऊपर मत उड़ जाओ कि पट दे गिर जाओ। तो पट्ट से हो जाएगा पट्टचित्र चित्रकला शैली, यह उड़ीसा राज्य की है। अगला है चिनकारी। चिनकारी बहुत ही फेमस है, उत्तर प्रदेश के लखनऊ की है, जिसको चिकनकारी कहते हैं। तो भाई चीन ने लाखों कोशिश कर ली भारत को हराने की, लेकिन उसकी सारी कोशिशें क्या हुई, नाकाम रही। तो चिनकारी यानी चीन ने लाखों कारी कर ली भारत को हराने की, लेकिन चीन हरा नहीं पाया। तो चिनकारी यानी चिकनकारी चित्रकला शैली उत्तर प्रदेश के लखनऊ की है, ठीक है। या ऐसे भी पूछ सकता है किस राज्य की है, तो उत्तर प्रदेश का याद रखिएगा। अगला है कलमकारी। तो कलमकारी चित्रकला शैली किस राज्य की है? तो यह आंध्र प्रदेश से है। तो यानी आंध्र प्रदेश की चित्रकला शैली क्या है? कलमकारी है। तो भैया मुझे आंध्र प्रदेश, जब जब आंध्र प्रदेश आता है उसको हम अंधकार से रिलेट करते हैं। तो जब अंधकार, ठीक है, जब जब आंध्र प्रदेश आता है उसको हम अंधकार से रिलेट करते हैं। तो भाई मैं अंधकार, पूरे देश के अंधकार को मैं कलम से मिटा दूंगा, पूरे देश के अंधकार को मैं कलम से मिटा दूंगा, क्योंकि कलम में इतनी ताकत होती है। तो कलम से हो जाएगा कलमकारी। और कलम से मैं पूरे भारत के जितने भी अंधकार हैं सबको मिटा दूंगा, अंधकार से हो जाएगा आंध्र प्रदेश। तो कलमकारी चित्रकला शैली आंध्र प्रदेश की है। अगला है मधुबनी। मधुबनी चित्रकला शैली किस राज्य की है? तो यह बिहार से है। बिहार जब जब आता है उसको हम हार से रिलेट करते हैं, तो कैसे याद करेंगे? देखिए मधुबनी, तो मधुबनी को हम थोड़ा सा कर देंगे मधुर बानी। क्या कर देंगे? मधुर बानी। तो मधुर बानी से हम क्या कर सकते हैं? बहुत लोगों को हरा सकते हैं। कई बार ऐसा होता है ना कि जब शस्त्र अस्त्र नहीं काम करता है तो मधुर वाणी काम कर जाती है, तो मधुर वाणी से हम हरा सकते हैं, मीठी मीठी बातों से हरा सकते हैं। तो बस ऐसे याद रखिएगा, मधुबनी कहाँ की चित्रकला शैली है? बिहार की है। नेक्स्ट है अरोफ। अरोफ चित्रकला शैली किस राज्य की है? तो यह हिमाचल प्रदेश की है। कैसे याद करेंगे? अरोफ यानी अरफ यानी बर्फ, ठीक है। अगर इससे मात्रा थोड़ा हटा दिया जाए तो हो जाएगा अरफ, अरफ यानी बर्फ। तो बर्फ सबसे ज़्यादा कहाँ पाई जाती है? तो भैया बर्फ कहाँ पाया जाता है? यह हिमाचल प्रदेश में पाया जाता है। तो अरोफ चित्रकला शैली किस राज्य की है? तो यह हिमाचल प्रदेश की है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कालीकट चित्रकला शैली। तो कालीकट चित्रकला शैली किस राज्य की है? तो यह कोलकाता की है। कैसे याद करेंगे? तो देखिए कोलकाता जैसे आता है ना, तो उसके बाद हम लोग कहते हैं जय अम्बे कलकत्ते वाली, ठीक है, जय अम्बे कलकत्ते वाली, ऐसे कहते हैं ना। तो कालीकट चित्रकला शैली कहाँ पे है? कोलकाता में है। अगला है कोल्लम। कोल्लम चित्रकला शैली किस राज्य का है? तो यह तमिलनाडु का है। कैसे याद करेंगे? तो तमिलनाडु जब जब आता है उसको हम तमिल यानी मिलने से रिलेट करते हैं। तो भाई जब किसी से हम मिलने जाते हैं क्या करते हैं? सबसे पहले कॉल कर लेते हैं कि भाई पता नहीं वह है कि नहीं है, तो कॉल से हो जाएगा कोल्लम। तो मिलने से पहले आप क्या करेंगे? सबसे पहले कॉल करेंगे, तो कॉल से हो जाएगा कोल्लम। नेक्स्ट है पिथौरा। पिथौरा चित्रकला शैली यह किस राज्य की है? तो यह गुजरात राज्य का है। तो कैसे याद करेंगे? देखिए गुजरात यानी जब आप रास्ते से रात में गुजरते हैं, जब आप रास्ते से रात में गुजरते हैं तो आपको बहुत से पत्थर मिलते हैं, तो पत्थर से हो जाएगा पिथौरा। तो पिथौरा चित्रकला शैली किस राज्य की है? तो यह गुजरात राज्य का है। चलिए अगला है फड़। फड़ चित्रकला शैली किस राज्य का है? तो यह राजस्थान का है। कैसे याद करेंगे? तो राजस्थान का मतलब क्या हो गया? राजा महाराजा। और राजा महाराजा हमेशा क्या करते हैं? फन करते हैं। क्या करते हैं भैया? फन करते हैं, यानी मौज मस्ती करते हैं, तो मंडाना करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर फन यानी फड़ और मंडाना दोनों राजस्थान राज्य का चित्रकला शैली है। अच्छे से याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला है तंजौर चित्रकला शैली, यह किस राज्य का है? तमिलनाडु का है, ठीक है। तंजौर कहाँ पर, कहाँ पर है, किस राज्य में है? तमिलनाडु में। तो बिल्कुल आसान है क्योंकि आप लोग जीके में काफ़ी बार पढ़े होंगे। तंजौर किस राज्य में है? तमिलनाडु में है। तो तंजौर चित्रकला शैली कहाँ की है? तो यह तमिलनाडु की है। अगला है चेरियल। चेरियल चेरियल किस राज्य का चित्रकला शैली है? तो यह तेलंगाना का। कैसे याद करेंगे? तेलंगाना यानी क्या करेंगे, यहाँ पर तेल से रिलेट कर देंगे या तेज गाने से रिलेट कर देंगे। अगर तेल से ही रिलेट करते हैं, मान लीजिए आपके कपड़े में आयल लग गया, तेल लग गया, तो आप क्या करेंगे, चेरियल यानी एरियल से क्या करेंगे, धुल देंगे। एरियल से आप धुल देंगे तो बिल्कुल एकदम सही हो जाएगा। तो चेरियल चित्रकला शैली किस राज्य की है? तो यह तेलंगाना की है। अगला है फुलकारी। फुलकारी चित्र कला शैली किस राज्य का है? तो यह पंजाब का है। कैसे याद करेंगे? फुलकारी यानी भैया आप फुल कलाकारी दिखा सकते हैं जब आपकी जॉब लग जाएगी। पंजाब यानी जॉब, जब आपकी जॉब लग जाएगी ना तो आप फुल कलाकारी दिखाएंगे, बस ऐसे याद रखिएगा। अगला है गोंड। गोंड चित्रकला शैली किस राज्य की है? तो यह गोंड चित्रकला शैली मध्य प्रदेश की है। कैसे याद करेंगे? तो गोंड यानी गॉड, क्या कहते हैं? गॉड। तो गॉड हमारे क्या रहते हैं? गॉड हमारे हमारे मध्य रहते हैं, भगवान हमारे मध्य रहते हैं। तो गोड गोंड चित्रकला शैली किस राज्य की है? तो यह मध्य प्रदेश की है। अगला है बाघ। तो बाघ चित्रकला शैली ये भी किस राज्य की है? मध्य प्रदेश की है, क्योंकि यहाँ पर बाघ सबसे अधिक पाए जाते हैं। अगला है और लास्ट है वारली चित्रकला शैली। यही क्वेश्चन आज पूछा गया है, तेईस अगस्त के फर्स्ट शिफ्ट में एक प्रश्न पूछा गया है। तो वर्ली यानी वारली चित्रकला शैली किस राज्य का है? तो यह महाराष्ट्र का है। ठीक है, किस राज्य का है? महाराष्ट्र का है। तो फ्रेंड्स यहाँ से हमने जितने भी इंपॉर्टेंट चित्रकला शैली है जो विभिन्न राज्यों के, उसको हमने कवर किया। और आपके लिए एक क्वेश्चन है और यह क्वेश्चन आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और वह क्वेश्चन क्या है? अरोफ चित्रकला शैली क्या है? अरोफ चित्रकला शैली किस राज्य का है? ठीक है, अरोफ चित्रकला शैली किस राज्य का आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और इसी प्रकार स्टैटिक जीके अब रेगुलर आपको अल्टरनेट बहुत जल्द मिलना स्टार्ट होगा, जो कि यूपी ट्रिपल एस सी के जूनियर असिस्टेंट स्टेनोग्राफर सभी के लिए very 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 important topic होते हैं। ठीक है, जितने भी ट्रेडिशनल टॉपिक हैं, जितने भी ट्रेंडिंग टॉपिक हैं, सभी को हम कवर करेंगे बिल्कुल Trick के साथ। और बहुत जल्द इसका रेगुलर क्लास स्टार्ट होने वाला है। ठीक है, तो फ्रेंड्स एक जरूरी सूचना है कंप्यूटर ई बुक के रेफरेंस में। आने वाले टाइम में junior assistant, stenographer, VPO, forest guard, ETO अन्य परीक्षाएं लगी हुई हैं। सभी को देखते हुए बिल्कुल हैंड रिटन नोट्स तैयार किया गया है और टू दी पॉइंट क्वेश्चन इसमें रखे गए हैं। हर एक टॉपिक को अच्छे से कवर किया गया है। तो इस ई बुक को लेकर अपनी तैयारी को और बेहतरीन ढंग से करिए, ताकि इस बार आपकी बार जूनियर असिस्टेंट में जो आपकी एक सीट है वो पक्की हो सके। और इस बुक को लेने का प्रोसेस क्या है, जो स्क्रीन पर नंबर दिया जा रहा है nine seven nine three double six one five zero six, इस पर आप हंड्रेड रुपये पेमेंट करके इस ई बुक को ले सकते हैं। जैसे ही पेमेंट करेंगे, पेमेंट करने के बाद आपको स्क्रीनशॉट इसी नंबर पर, यानी व्हाट्सएप नंबर यही है, इसी नंबर पर आपको सेंड करना होगा। और सेंड करने के बाद अपना नाम और डिस्ट्रिक्ट मेंशन करना होगा। थोड़ी देर बाद आपको इसका ई बुक प्रोवाइड करा दिया जाएगा।
दूसरी ई बुक है यूपी जीके की, इसमें दो ई बुक प्रोवाइड की जा रही है, ठीक है। एक तो आपकी यूपी स्पेशल की कंप्लीट ई बुक है और दूसरा यूपी करंट अफेयर सिक्स मंथ का करंट अफेयर है, जनवरी 2024 से लेकर जून 2024 तक बिल्कुल ओरिएंटेड कंटेंट रखा गया है। और जो यूपी ट्रिपल एस सी के ट्रेंडिंग टॉपिक हैं, सभी ट्रेंडिंग टॉपिक को कवर किया गया है। यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं जो जो टॉपिक यहाँ पर कवर किया गया है। तो ये भी बुक आप लेने के लिए क्या करेंगे, स्क्रीन पर जो नंबर दिया जा रहा है nine seven nine three double six one five zero six, इस पर आप एक सौ पच्चीस रुपये पेमेंट करेंगे। पेमेंट, पेमेंट करने के बाद आप स्क्रीनशॉट इसी नंबर पर सेंड करेंगे और जैसे ही सेंड करेंगे थोड़ी देर आप वेट करिए, उसके बाद आपको इसका ई बुक प्रोवाइड करा दिया जाएगा। अगर कोई समस्या होती है, आपका पेमेंट नहीं हो पा रहा है, तो आप लोग एक बार इस पर नंबर पर जरूर कॉल कर लीजिएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये रही आज की वीडियो और नेक्स्ट टॉपिक जो है किस पर रहे, किस कौन सी Trick रहे, इस पर आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।